नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो UP TGT PGT 2022 की जो भर्ती चल रही है और साथ ही साथ UP Assistant Professor की भर्ती 2022 नया विज्ञापन आया हुआ है और आवेदन शुरू हो चुके हैं 9 तारीख से। तो इन दोनों ही भर्तियों में सभी रिक्त पदों को भरने की मांग की जा रही है और इसके लिए मुख्यमंत्री जी को ट्वीट किया गया है। इससे संबंधित यहाँ पर जानकारी है। इसके अलावा एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती उत्तर प्रदेश की, जिसको लेकर के स्थिति ये बन चुकी है कि ये भर्ती अब आगे कितने महीनों चलेगी किसी को नहीं पता है। जिस प्रकार से संशोधित परिणाम जारी करने में यहाँ पर इतना समय लिया जा रहा है, जिसमें कि ऐसा कभी लग नहीं रहा था कि इतना समय ये लोग लेंगे। पहले दिसंबर में ही ये याचिका कोर्ट में जा चुकी थी, उस समय भी इन लोगों ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। फिर कई महीने बीत जाने के बाद फिर कोर्ट से जब निर्देश होता है कि नहीं आप इसको करिए पूरा कंप्लीट, जो भी इसमें समस्याएं हैं विसंगतियां हैं उनको आप दूर करिए और दोबारा से इनका रिजल्ट घोषित करिए। और उसके बाद आप देख रहे होंगे कि अब जो है ये बहाना है कि इसमें जो है 3 लाख के आसपास, मतलब 3 लाख तो नहीं, पौने तीन लाख के आसपास इसमें अभ्यर्थी हैं। और इसके पहले ये जानकारी मिल रही थी कि जांच हो चुकी है, लेकिन अभी फिर से यहाँ पर कि नहीं बच्चे ज़्यादा हैं, थोड़ा सा समय हमें और यहाँ पे चाहिए, और 2 महीने का समय मांगने की कोशिश हो रही थी। अभी जो 6 जुलाई को सुनवाई हुई है। बात करेंगे आगे हम, थोड़ा सा आप इसमें अभी की जो भी स्थिति है उसे समझने का प्रयास करेंगे। और इसके अलावा 51,000 सुपर टेट भर्ती को लेकर के क्या है अपडेट, और कल जो है बेसिक शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षा मंत्री जी की मीटिंग है अधिकारियों के साथ में। एक तरफ आप देखेंगे कि बिहार में जो है 1,65,000 शिक्षकों की बहाली होने जा रही है, जिसमें प्राथमिक जूनियर टीजीटी पीजीटी के सभी की उसमें शिक्षक भर्ती शामिल है और इसमें अदर स्टेट वालों को मान्य नहीं किया जा रहा है, तो ये भी एक दिक्कत है। इसमें तो कोई मतलब नहीं, केवल बिहार के जो निवासी होंगे वही आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे कि युवा मंच के प्रतिनिधियों ने सीएम को ट्वीट कर मांग की है कि महाविद्यालयों एवं माध्यमिक विद्यालयों में जो एडेड के हैं रिक्त पड़े पदों को भी शिक्षक भर्तियों के मौजूदा विज्ञापन में शामिल किया जाए। सीएम को ट्वीट कर दावा किया है कि अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 17,000 पद खाली हैं, जबकि केवल 917 पदों पर विज्ञापन आया हुआ है। टीजीटी पीजीटी के 27,000 पद खाली हैं, जबकि केवल 4,000 के समथिंग जो है पदों पर भर्ती का विज्ञापन आया हुआ है। तो यहाँ पर मांग की जा रही है कि सभी पदों को भरा जाए। जब तक आप सभी पदों को भरेंगे नहीं, शिक्षक पूरे नहीं होंगे विद्यालयों में, तो फिर बच्चे भी नहीं होंगे, फिर पढ़ाई जो जो पर, जो अध्ययन है या जो पढ़ाई चल रही है वो भी प्रभावित हो रही है। और आप देखेंगे लगातार जो है माध्यमिक की विद्यालयों में बच्चों की संख्या घटती जा रही है, लाखों में जो है बच्चे, उनकी संख्या जो है घट चुकी है। तो शिक्षक ही नहीं होंगे तो फिर कहीं ना कहीं वहाँ पर पढ़ाई जो है वो सुचारू रूप से चल नहीं पाएगी। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जी को भी ध्यान देने की आवश्यकता है कि सर इसमें जो है जितने भी पद खाली हैं सभी पदों पर भर्ती की जाए, ना कि इसमें कुछ मात्र नाम मात्र के कुछ पदों पर भर्ती कर रहे हैं आप। इस पर संज्ञान लेने की आवश्यकता है।
बाकी आवेदन चल रहे हैं 917 पदों पर assistantprofessor के लिए। और यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बेसिक शिक्षा मंत्री जी कल यानी 11 जुलाई को संवाद करेंगे। इसके लिए सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के अलावा मंडलीय बेसिक शिक्षा निदेशकों व अन्य अधिकारियों को भी बुलाया गया है। ये संवाद कार्यक्रम इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान के मरकरी हॉल में होगा। इस मौके पर प्रदेश में चल रही बेसिक शिक्षा परिषद से जुड़ी विभिन्न योजनाओं पर चर्चा की जाएगी। स्कूल चलो अभियान, आधार प्रमाणीकरण से लेकर स्कूलों के कायाकल्प अभियान अभियान व अन्य योजनाओं की समीक्षा भी बेसिक शिक्षा मंत्री करेंगे। इसमें यूपी पीआरटी की कोई चर्चा नहीं है। जूनियर एडेड की भर्ती है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ की जो का जो मामला है इसको लेकर के इसमें कोई चर्चा नहीं है। जबकि वरीयता के साथ प्रेफरेंस के साथ इन भर्तियों पर ध्यान देना आप अति आवश्यक है। चाहे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात कर लें, अपर प्राइमरी वैकेंसी की बात कर लें। जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया डेढ़ साल हो चुके हैं विज्ञापन आए हुए, और मानसिक बस पीड़ित हैं हम लोग। जितने भी जूनियर एडेड के अभ्यर्थी हैं मानसिक पीड़ा से गुजर रहे हैं और ना यहाँ पर अधिकारियों को कोई वहाँ पर संज्ञान लेने की उनको आवश्यकता पड़ रही है, वो लोग भी अपना आराम से काम कर रहे हैं। जो कार्य दस दिन का है उस कार्य में महीनों का समय लिया जा रहा है। आप समझ लीजिए कि छः जुलाई की डेट लगी थी जूनियर एडेड में, और उस दिन सभी को लग रहा था कि मामला फाइनल हो जाएगा, लेकिन हुआ क्या कि दो महीने का और समय मांगा जा रहा था। लेकिन उसके बाद याची पक्ष की तरफ से भी जब वहाँ पे कहा गया कि नहीं मतलब जो भी है उसे आप कर दीजिए रिजल्ट घोषित, जब तैयार है सब कुछ, तो तो वहाँ पे इतने अभ्यर्थी हैं, इतने अभ्यर्थियों का रिजल्ट घोषित करना है, इस प्रकार के बहाने बताए गए। दो महीने का समय तो नहीं दिया गया, लेकिन एक महीने से भी ज़्यादा का समय, लगभग एक महीना दस ग्यारह दिन का समय दे दिया गया। वर्किंग डे के हिसाब से देखेंगे तो एक महीने का समय दिया गया है माननीय न्यायालय की तरफ से। सत्रह अगस्त की जो है डेट कंफर्म हो चुकी है। तो अब कितना लंबा समय लगेगा कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। बस यहाँ पर मानसिक पीड़ा से गुजरना है अभ्यर्थियों को, छात्रों को। बाकी विभाग और शासन अपने हिसाब से ही कार्य करेंगे, हम लोग चाहे कितना भी कोशिश कर लें। बाकी देखिए आगे इसमें धरना प्रदर्शन की भी बात चल रही है कि पीएनपी पर जा कर के आखिर ये लोग अपने हिसाब से कार्य करेंगे तो पता नहीं कितना समय लगा देंगे भर्ती को पूरा करने में। साथ ही साथ दोस्तों, प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के अभी तक कोई भी कंफर्म अपडेट प्राप्त नहीं हो रही है। हम लोग केवल एक उम्मीद कर सकते हैं कि जैसे टीजीटी पीजीटी की भर्ती हुई, assistantprofessor भर्ती का विज्ञापन आया, एलटी ग्रेड में भी विज्ञापन कभी भी आ सकता है, उसकी भी तैयारी लगभग चल रही है। और उसी तरह से सुपर टेट का विज्ञापन भी आ सकता है, क्योंकि जिलेवार डाटा मांगा गया था कुछ समय पहले। लेकिन जब तक कोई आधिकारिक या जब तक नोटिफिकेशन ही ना आ जाए, विज्ञापन ही ना आ जाए, तब तक हम लोग बिल्कुल भी यहाँ पर उम्मीद नहीं कर पा रहे हैं कि कब तक भर्ती का विज्ञापन आएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और है कि सुपर टेट में जिस प्रकार से पदों की संख्या लगातार हर भर्ती में घटती जा रही है जो शिक्षा विभाग की है, चाहे वो माध्यमिक की टीजीटी पीजीटी वाली भर्ती हो, महाविद्यालयों के assistantprofessor वाली भर्ती हो, जूनियर एडेड की शिक्षक भर्ती हो, जहां पर तिरालीस सौ पैंतालीस सौ पद खाली बताए जा रहे थे, लेकिन मात्र जो है लगभग अट्ठारह सौ चौरानवे पदों पर ही भर्ती होने के आसार हैं। तो इसी तरह से यहाँ पर भी हम बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते हैं, बाकी सरकार के शासन के ऊपर है। वैसे तो आप देखेंगे रिक्त पदों की संख्या जो है लगभग दो लाख के आसपास है। पुरानी जो रिपोर्ट है पीएबी वाली, उसमें एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस पद बताए गए हैं। तो कम से कम कुल मिलाकर के सत्तर अस्सी हज़ार पदों पर कम से कम प्राथमिक की ही भर्ती आनी चाहिए इसके अनुसार। तो देखते हैं अब बाकी आगे की जैसे ही कोई भी कंफर्म अपडेट प्राप्त होगी या फिर कल मीटिंग में जो आ, मीटिंग में क्या कुछ हुआ उसको लेकर के जो भी अपडेट प्राप्त होगी आप सभी को सही और ऑथेंटिक न्यूज़ हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर करके साथ में आप सभी हमारे चैनल से आगे भी इसी प्रकार से ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए जुड़े रहें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।